इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि आयुष्मान कार्ड जो है एक नए वर्जन में जारी किया गया है। इस तरीके का ये कार्ड आप लोगों को अब मिलेगा। तो आप ये वाला कार्ड अपने मोबाइल से कैसे डाउनलोड करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। पहले जो कार्ड था वो हमें ये वाला मिलता था, अब जो कार्ड जारी किया गया है वो ये वाला कार्ड है। तो आप अपना नया कार्ड जो है नए फॉर्मेट में kaise download करेंगे अपने मोबाइल या लैपटॉप से, वो आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों हम आएंगे अपने डेस्कटॉप पर। अगर आप मोबाइल से कर रहे हैं तो ये देखिए मोबाइल से आपको इस तरीके का यहाँ पे मिलता है। आप कोई भी अपने मोबाइल में ब्राउज़र ओपन कर लीजिए और आपको यहाँ पे सर्च करना है सेतु PMJAY, आपको ये सर्च करना है। मोबाइल में भी आपको इस तरीके से मिलेगा। आपको फर्स्ट नंबर पे वेबसाइट मिलेगी Setu dot P M J Y dot G O V dot in, आपको इस पर क्लिक करना है। आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको इसमें इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा। अगर आप लैपटॉप से कर रहे हैं तो आपको इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आपको नीचे तीन ऑप्शन मिलते हैं। तो सबसे पहले आपको रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और मोबाइल में भी आपको इस तरीके से ही मिलेगा। तो रजिस्टर वाले ऑप्शन पे आप जैसे क्लिक करेंगे रजिस्टर पे, तो आपको भी इस तरीके का इंटरफेस यहाँ पर मिलता है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले करना क्या है, तो जैसे मैं मोबाइल में आएगा ऐसे ही लैपटॉप में आएगा। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर देना है और यहाँ पर आधार नंबर डालना है। फिर इसके बाद आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो चलिए डालते हैं। इसके बाद आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर आप जैसे राइट क्लिक पर क्लिक करेंगे तो आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा। अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है तो आप किसी और के आधार कार्ड से यहाँ पर आईडी बना सकते हैं। तो यहाँ पर आपके पास ओटीपी जो आएगा वो ओटीपी आपको इस जगह पर डालना है। ओटीपी डालने के बाद फिर आपको वैलिडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर देखिए Aadhaar OTP has been verified successfully हो चुका है, तो आपको ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। हल्का सा वेट करेंगे तो आपकी यहाँ पे डिटेल पूरी आ जाएगी। आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस, आप कहाँ पर रहते हैं और आपका फोटो क्या है वो यहाँ पर आ जाएगी। तो हल्का सा नीचे आना है। एड्रेस डिटेल में आपको यहाँ पे राइट क्लिक कर देना है। हल्का सा नीचे आएंगे, यहाँ पर आपसे पूछ रहा है ये एप्लीकेशन टाइप, तो आपको इस पर क्लिक करना है और आपको लेना है BIS 2, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में रोल पे क्लिक करना है और यहाँ पर आप लेंगे सेल्फ यूज़र। इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप अगर राइट क्लिक करेंगे तो नीचे आप अपने यहाँ पे लॉगिन आईडी यहाँ पे ले सकते हैं। तो इसलिए यहाँ पर आप अगर लेना चाहें तो ले सकते हैं, वरना आप इसे छोड़ दीजिए। और फिर आपको क्रिएट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्रिएट वाले ऑप्शन पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपकी आईडी जो है वो यहाँ पर बन जाएगी। फिर से आपको वेबसाइट के मेन पृष्ठ पर यहाँ पर आ जाना है। तो सेतु PMJAY मैंने बताया था और आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में फिर से आपके सामने अब ये वाले ऑप्शन आ जाएंगे। तो आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलते हैं। तो हमने यहाँ पे रजिस्टर कर लिया है। अगर आप नाम ऐड करना चाहते हैं या केवाईसी करना चाहते हैं तो आप सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। अगर आप naam kaise add करेंगे तो वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, उसके ऊपर मैं नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा। तो हम यहाँ पे डाउनलोड योर आयुष्मान कार्ड पे क्लिक करेंगे।
और फिर आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा और मोबाइल में ये इंटरफेस आपके सामने इस तरीके से आएगा। तो यहाँ पर आपको सेल्फ यूज़र वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जो आपने मोबाइल नंबर दिया था वो मोबाइल नंबर आपको इस जगह पर डालकर साइन इन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए इस तरीके का ऑप्शन आएगा तो आपको यहाँ पे वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर से आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। ये मोबाइल नंबर आप जो दे रहे हैं उसी पर ये ओटीपी आएगा, आधार वाले पर नहीं आएगा। ओटीपी डालने के बाद फिर आपको वैलिडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। सक्सेसफुली यहाँ पर हो चुका है तो ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने इस तरीके का आपका इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पर आपकी आईडी जो है वो लॉगिन हो चुकी है। यहाँ पर अगर आप अपने फैमिली में सर्च करना चाहते हैं तो उसके लिए सर्च यहाँ पे आप कर सकते हैं। हम यहाँ पे डाउनलोड के बारे में बता रहे हैं तो आप यहाँ पे इधर देखेंगे मोबाइल में आपको इस तरीके का इंटरफेस मिलता है यहाँ पर। तो आप यहाँ पे ये आप थ्री लाइन जो देख रहे हैं, जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो इस तरीके से आता है और यहाँ पर आपको डाउनलोड आयुष्मान कार्ड वाला ऑप्शन मिलता है। डेस्कटॉप में आपको इस तरीके का मिलता है। तो यहाँ पर आप जो है डाउनलोड आयुष्मान कार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर डाउनलोड आयुष्मान कार्ड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले स्टेट लेनी है, जो आप डाउनलोड कर रहे हैं वो किस स्टेट में है, तो हम उत्तर प्रदेश में हैं। अब यहाँ पर आपको आधार थ्रू आपको ये डाउनलोड करना होगा। जिनका आप डाउनलोड करना चाहते हैं उनका आधार नंबर आपको इस जगह पर डालना है। आईडी से कोई मतलब नहीं है, जिनका आप डाउनलोड करना चाहते हैं उनका आधार नंबर इस जगह पर डालेंगे। आप यहाँ पर ये चार ऑप्शन देख रहे हैं। आप अगर ओटीपी से करना चाहें तो ओटीपी से, फिंगर से, आप यहाँ पर अपने फेस से भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे ओटीपी से करेंगे तो गेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको इस जगह पर डालना है। ओटीपी डालने के बाद फिर आपको वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। हल्का सा यहाँ पर आपको वेट करना होगा 10 या 15 सेकंड का। ये कार्ड किसके नाम पर है वो नाम यहाँ पर आ जाएगा, उनके पिताजी का नाम आ जाएगा और यहाँ पर उनकी ईयर ऑफ बर्थ आ जाएगी और जेंडर आ जाएगा, उनका कार्ड का जो नंबर है वो आ जाएगा और लास्ट में आपको ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड का, तो आपको डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इसे डाउनलोड करेंगे तो ये डाउनलोड हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है और मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो इस तरीके का आपको ये कार्ड मिलेगा। यहाँ पर आपका फ़ोटो मिलेगा, आपका नाम जो है वो बड़े अक्षरों में मिलेगा, यहाँ पर आपका जन्म वर्ष मिलेगा, जेंडर मिलेगा और यहाँ पे लिखा हुआ है 5 लाख का मुफ्त उपचार। यहाँ पे आपको बार कोड मिलता है एक और आप किस स्टेट में रहते हैं वो आ, आता है और यहाँ पर आपका कार्ड नंबर जो है वो आपको मिलेगा।
तो आप इस तरीके से आयुष्मान कार्ड का नया फॉर्मेट अपने मोबाइल में डाउनलोड कर सकते हैं और आप उसे प्रिंट करा के कहीं भी यूज कर सकते हैं। ऐसे और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे ऐसे ही एक और नई वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।